Welcome back नाज़रीन, और यहाँ जो है बहुत ही मज़ेदार मिक्स वेजिटेबल जो है वो तैयार हो रहा है। और आज हम आपको एक ज़बरदस्त सब्ज़ी जो है मुझे पसंद है, ये थोड़ा सा डिफरेंट स्टाइल है इसको बनाने का। तो थोड़ा सा ऑयल आपने ले लिया और इसके अंदर पहले हम जो है ऑयल के अंदर फ्लेवर ऐड करेंगे। वो ये है कि कड़ी पत्ता हो गया, ठीक है। अच्छा, इसकी खुशबू आ जाएगी इसके अंदर, और इसके साथ ज़ीरा हो गया, ठीक है, और हरी मिर्चें ये मैं पहले डाल रहा हूँ। तो इससे क्या होता है कि आपके ऑयल के अंदर एक फ्लेवर आ जाता है जो पूरे सब्ज़ी में आपके बहुत ही अच्छा सा टेस्ट देता है। अच्छी तरह से भून लें, जैसे खुशबू इसकी अच्छी से आपको ख़ुद आने लग जाए, इसलिए कि आप करीब खड़े हैं तो आपको खुशबू आना शुरू हो जाएगी इसकी। इसके बाद जब इसकी अच्छे से ऑयल के अंदर खुशबू ऐड हो जाए तो फिर आपने प्याज ऐड कर देना है इसमें, और अदरक लहसुन भी ऐड कर देना है, ठीक है। ये मैंने दोनों चीज़ें। अच्छा, इसको हमने जो प्याज है जैसे कि हम सालन के लिए बनाते हैं वैसे हमने बहुत ज़्यादा इसको ब्राउन श्राउन नहीं करना है, हल्का सा पकाना है, ठीक है जी। ये मसाला हमने इसमें फ्राई कर दिया है। और सबसे पहले मैं आलू और गाजर ये मैं ऐड कर रहा हूँ। और टाइम हो गया है ब्रेक का, हम जा रहे हैं ब्रेक पे। जब तक ये पकता रहेगा बाकी चीज़ें मसाले वगैरह सारी चीज़ें मैं आपके सामने ही डालूंगा इसके अंदर।
मिक्स सब्जी अज्जा हरी प्याज बारीक चॉप्ड एक कप, शिमला मिर्च चॉप्ड एक कप, शलजम चॉप्ड एक कप, टमाटर चॉप्ड डेढ़ कप, आलू चॉप्ड एक कप, प्याज चॉप्ड एक अदद, आमचूर दो खाने के चम्मच, अदरक लहसुन का पेस्ट दो खाने के चमचे, लाल मिर्च पाउडर एक खाने का चम्मच, ज़ीरा पाउडर एक चाय का चम्मच, धनिया पाउडर एक चाय का चम्मच, कड़ी पत्ता दो से तीन अदद, तेल दो खाने के चमचे, नमक हस्ब जायका। तरकीब: एक पैन में ऑयल डालें और इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट, प्याज डालकर तीन से चार मिनट के लिए फ्राई करें। अब इसमें टमाटर शामिल करें और लाल मिर्च, नमक, ज़ीरा, आमचूर और धनिया पाउडर शामिल करके भून लें। जब टमाटर गल जाएं तो इसमें तमाम सब्जियां और लोबिया शामिल कर लें। एक कप पानी डालकर गलने के लिए छोड़ दें। जब पानी खुश्क हो जाए और सब्जियां गल जाएं तो इसमें क्रीम शामिल करें और कड़ी पत्ते का बघार लगाएं और डिश आउट कर लें।
खुशबू बहुत अच्छी सी आ रही है। ब्रेक में जाने से पहले हमने जो सख्त सब्जियां हैं जैसे कि आलू है, गाजर है, वो हमने ऐड कर दिया था। और अब हम जो है बाकी नरम सब्जियां जो है ना वो ऐड कर देते हैं इसमें। टमाटर है, और इससे क्या होता है कि सख्त सब्जियां पहले चली जाएं तो फिर सारी सब्जियों का कलर एक जैसा ही रहता है और ज़्यादा वो मिक्स नहीं होता, ठीक है। ये एक तरीक़ाकार है। और इसमें हमने शिमला मिर्च ऐड कर दी है, ठीक है। अब मैं मसाले ऐड कर रहा हूँ, इसमें थोड़ा सा धनिया चाय का चमचा, एक खाने का चम्मच लाल मिर्च पाउडर, ठीक है, नमक हस्ब ज़रूरत, ठीक है जी, और साथ में करी पाउडर ये भी एक खाने का चम्मच, और तकरीबन दो से तीन खाने के चम्मच सिर्फ दही इस्तेमाल करेंगे इसमें, ठीक है। क्रीम या दही दोनों में से कोई भी चीज़ इस्तेमाल कर सकते हैं जो आपके पास मौजूद हो, ठीक है। बस इसको आपने क्या करना है, मिक्स कर दिया मसालों को, और इसलिए कि पहले हमने गाजर और आलू डाल दिए थे, वो पक रहे थे जब तक, और इसके बाद ये मसाले और बाकी चीज़ें ऐड करने के बाद आपने इसको लगा देना है ढकना। और हरी प्याज जो है वो हम आखिर में डालेंगे, ठीक है। और बाकी ये दर हम सब्जियों को फाइनली तैयार कर लेते हैं और इसके बाद इसे हमने डिश आउट कर लेना है, थोड़ी सी आंच तेज़ करके, और इसे हम भून लेंगे, ठीक है। चलें जी, फाइनली डन हो चुका, और इसे आप डिश आउट कर लें खूबसूरत से प्लेट पर, और थोड़ी सी जो है सेंटर पे गार्निश कर दें, ठीक है। ज़बरदस्त गर्मा गर्म खुशबूदार, जो शुरू की टेक्निक हमने इस्तेमाल की थी कड़ी पत्ता और ज़ीरे वाला ऑयल के अंदर, उसकी और हरी मिर्चें हमने डाली थी, उसकी जो खुशबू है ना वो आखिर तक रहेगी आपके सालन में। टाइम हो गया खुदा हाफिज़ करने का, ज़िंदगी रही तो फिर मुलाकात होगी, जब तक के लिए इजाज़त, अल्लाह हाफिज़, बाय एंड चेक आउट।